एक हज़ार रुपये का छोटा loan kaise le. अगर आपको जो है loan की ज़रूरत है, छोटे अमाउंट की ज़रूरत है, हज़ार या दो हज़ार रुपये की ज़रूरत है, तो आप इस एप्लीकेशन से loan ले सकते हैं, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। हमको जो है एक हज़ार रुपया अप्रूव हो चुका है बिना किसी इनकम प्रूफ के। हमको जो है किसी भी तरीके का इनकम प्रूफ नहीं लगा है और हमको जो है यहाँ पे हमारा loan अमाउंट अप्रूव हो चुका है एक हज़ार रुपया। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इमरजेंसी में पैसे की ज़रूरत हो जाती है, जैसे कि हज़ार या दो हज़ार रुपये की ज़रूरत हो जाती है और आपको कहीं से भी नहीं इंतजाम हो रहा है, तो आप इस एप्लीकेशन से जो है आप अर्जेंट जो है एक हज़ार रुपये या दो हज़ार रुपये का loan ले सकते हैं, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हमको एक हज़ार रुपये का loan अमाउंट अप्रूव हुआ है और हमको जो है यहाँ पे समय दिया गया है बासठ दिन का, यानी कि दो महीने का समय दिया गया है। और हमारा जो ई एम आई है देख सकते हैं पाँच सौ तीस रुपये का ई एम आई बन जाता है, जो कि हमको दस सौ साठ रुपये टोटल पे करना होगा दो महीने में, जो कि हम एक हज़ार रुपया लेते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ये कौन सा एप्लीकेशन है, कैसे आपको loan के लिए Apply करना है और अगर आपको loan की सख्त जरूरत है तो कैसे आपको इस एप्लीकेशन से loan लेना है, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो इसके लिए जो है आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है B R A N C H branch. जैसे ही आप ब्रांच सर्च करेंगे, ब्रांच का जो है आपको ऑफिशियली ऐप दिख जाएगा। तो आपको इस एप्लीकेशन को सबसे पहले डाउनलोड कर लेना है, जो कि आपको इस एप्लीकेशन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस एप्लीकेशन के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अबाउट this app, तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है आपको इस एप्लीकेशन के बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे, जो कि आप देख सकते हैं कि ये एप्लीकेशन जो है पाँच सौ रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक का जो है loan प्रोवाइड करता है, जो कि आपके सिबिल पे डिपेंड करेगा कि आपको कितने का loan मिलेगा। और आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है कि अगर आपको बीस हज़ार रुपये का loan अमाउंट अप्रूव होता है और आपका ई एम आई थ्री महीने का बनेगा तो कितना टोटल ई एम आई बनेगा, टोटल इंटरेस्ट कितना पे करना पड़ेगा, टोटल यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है। और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इस एप्लीकेशन के बारे में काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगे। तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और देख सकते हैं ये एप्लीकेशन जो है आर बी आई रजिस्टर्ड है, जो कि यहाँ पे साफ मेंशन किया गया है आर बी आई रजिस्टर्ड। तो इस एप्लीकेशन को सबसे पहले आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे ओपन का ऑप्शन दिख जाएगा, ओपन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ब्रांच का नाम शो कर जाएगा, लोगो दिख जाएगा और उसके बाद नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा कंटिन्यू इन इंग्लिश, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से आपको जो है स्क्रॉल कर लेना है, देख सकते हैं। और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर सेलेक्ट करना है, जो भी आप मोबाइल नंबर से Apply करना चाहते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ओ टी पी फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो ओ टी पी जो है ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा। तो देख सकते हैं ओ टी पी जो है मैनुअली यहाँ पे ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो चुका है, नहीं तो आप मैनुअली डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको यहाँ पे ओ टी पी डालने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा Apply now का, देख सकते हैं ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा होम पेज पे Apply now का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको वेरीफाई your ID का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वेरीफाई आईडी में आपको ये ऑप्शन आ जाता है कि आपके पास आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के लिए आधार कार्ड होना चाहिए, उसके बाद जो है पैन कार्ड होना चाहिए और आपको एक सेल्फी कैप्चर करना पड़ेगा। तो ये तीन चीज़ आपको कंप्लीट करना है, उसके बाद आपको लोन अमाउंट मिल जाएगा। तो आपको लोन लेने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा नीचे कंटिन्यू का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाएगा जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। पहला ऑप्शन मिल जाएगा प्रोसीड ओटीपी वेरिफिकेशन और दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा अपलोड आईडी कार्ड। यानी कि मैं आपको बता दूं कि अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, और अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है अपलोड आईडी कार्ड पे। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे आइडेंटिटी टैब का ऑप्शन आ जाएगा जो कि आप देख सकते हैं आइडेंटिटी टैब, और यहाँ पे आपको जो है एरो का आइकन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको नीचे दो ऑप्शन मिल जाएगा जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। पहला ऑप्शन मिल जाएगा आधार कार्ड और दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा वोटर आईडी। मैं आपको बता दूं कि दोनों में से आप कोई भी आईडी कार्ड से लोन Apply कर सकते हैं। अगर आपके पास वोटर आईडी कार्ड है या आधार कार्ड है जो है आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि आप कौन से आईडी कार्ड को सिलेक्ट किए हैं, जैसे कि हम आधार कार्ड को सिलेक्ट किए हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा, कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं आधार कार्ड और सेल्फी, यानी कि जो है आपको आधार कार्ड ओरिजिनल आपको रेडी रखना है। देख सकते हैं ओरिजिनल आधार कार्ड आपको रेडी रखना है। तो इसके लिए करना क्या, नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको नेक्स्ट का, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो कैमरा स्टार्ट हो जाने के बाद आपको बैक साइड से जो है, जैसे कि बैक कैमरा से आपको आधार कार्ड का फ्रंट साइड और बैक साइड आपको कैप्चर कर लेना है और उसके बाद जो है आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कर देंगे उसके बाद जो है आपको फेस कैप्चर करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको जो है फेस कैप्चर कर लेना है, यानी कि आपको एक सेल्फी ले लेना है। उसके बाद जो है आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद जैसे आप सबमिट कर देंगे आपका जो है यहाँ पे आधार कार्ड और फोटो आपका अपलोड हो जाएगा। उसके बाद जो है आपका सारा डिटेल यहाँ पे शो कर जाएगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। आपका जो है date of birth, PAN number, Aadhaar card में जो नाम है वो नाम आपको यहाँ पे सारा डिटेल शो कर जाएगा। जैसे ही कि जैसे जो है आप आधार कार्ड का back side front side capture कर लेंगे और पैन कार्ड का जो फ्रंट साइड कैप्चर कर लेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे डिटेक्ट हो जाता है। तो आपको देख लेना है कि जो डिटेल आपको शो कर रहा है ये सही है, तो आपको नीचे सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सबमिट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपको बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ऐड बैंक अकाउंट। तो यहाँ पे आपको बैंक का नाम आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है, तो इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद काफ़ी सारे बैंक का नाम आ जाता है, तो जो भी बैंक में आपका अकाउंट है, जो भी बैंक में आप पैसे लेना चाहते हैं आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर डालना है, जो भी अकाउंट नंबर में आप पैसे लेना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सबमिट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो है आपका लोन अमाउंट अप्रूव हो जाएगा, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं हमको एक हज़ार रुपये का लोन अमाउंट अप्रूव हुआ है। तो यहाँ पे दिख जाएगा कि आपको कितने का अप्रूव हुआ है और यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा, कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अमाउंट दिख जाएगा और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट लोन टर्म, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि आप कितने दिन के लिए लोन अमाउंट लेना चाहते हैं, यानी कि कितने दिन में आप जो है इस पैसे को पे करना चाहते हैं। तो दो ऑप्शन मिल जाता है, एक महीने और दो महीने। तो हम यहाँ पे दो महीने का प्लान को सिलेक्ट करते हैं, आप जो चाहे सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिख जाएगा, कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे यहाँ पे आपके बैंक का सारा डिटेल शो कर जाएगा, जो भी आप बैंक अकाउंट ऐड किए होंगे यहाँ पे डिटेल शो कर जाएगा। और उसके बाद जो है नीचे आपको Apply का ऑप्शन दिख जाएगा, Apply पे क्लिक करना है। और जैसे ही Apply पे क्लिक कर देंगे आपके बैंक अकाउंट में पैसा इंस्टेंट ट्रांसफर हो जाएगा, जो कि आप कुछ इस तरीके से इस एप्लीकेशन से जो है एक हज़ार या दो हज़ार रुपये का छोटा लोन जो है आप अर्जेंट में लोन ले सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.